आपको विश्वात है ना यही मोदी की गारंटी है मेरे भाईयों भनो अभी मैंने सिंद्री खाद कार खाने को जो फिर से शुरू करने की गारंटी दी थी साल दोहजार अठारा में मुझे सिंद्री के इस खाद कार खाने का सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला और आज सिंद्री के इस खाद कार खाने का लोकारपन हो गया आप मुझे बताईए साथियों क्या आपने सोचा था कि एक कार खाना एक दिन फिर से शुरू हो जाएगा सब लोग निरास हो चुके थे ना सबने मान लिया था बज़ हो गया ताला लग गया लग गया माना था अगर नहीं माना था लेकिन ये मोधी तो है जिसकी गारंटी में दम है और इसलिए जिसकी आशा भी आपने छोड़ दी थी उसमें भी उर्जा भरने के लिए आपने मोधी को काम दिया है इत्खाद कार खाने से यहां युवाओं के लिए हजारों रोजगार के नए आउसर बनेंगे इस खाद कार खाना से पुर्वी भारत के किसानों को बहुत लाब होगा साथियों भाजप का मतलब है भाजपा का मक्सद है और वो है विकास विकास तेज विकास जबकि कॉंग्रेस हो या उसके सहियोगी दल वो विकास के सबसे बड़े दुश्मन है अब देखिये उसका मैं उधान आपको याद कराता हूं नौर्थ कर्णपुरा का बिजली का कार खाना यह बहुत बड़ा उधान है इसका सिलान न्यास पिछली सदी के अंत में अटल विहारी बाजपई करके गए थे लेकिन फिर कॉंग्रेस की गोटा लेबाज सरकार आई और इस प्रोजेक्ट पर ताला लग गया 2014 में मोदी ने इस प्रोजेक्ट को फिर से जिन्दा करने की गारंटी दी थी आज इस बिजली कार खाने से अनेकों घर रोशन हो रहे है मोदी ने उन गरिबों की भी चिन्ता की है जिनके घर पहले बिजली कनेक्शन नहीं था सवभागी योजना से हाँ धनबाद में भी करीब एक लाख गरों में पहली बार मुप्त बिजली कनेक्शन लगा है इसलिए तो देश कह रहा है इसलिए तो देश कह रहा है जहां दूसरों से उमिद खत्म हो जाती है वहां से मोदी की गारंटी शुरू होती है साथियों जारखन के आप लोग मोदी की ऐसी अनेक गरंटियों के गवाँ है जो बीते वर्षों में पूरी हुई है देवघर में जारखन के दूसरे एरपोर्ट का सलान्याथ मैंने दोहजार अठारह में किया था साल 2022 में इसके लोकारपन करने का आउसर भी आपने मुझे ही दिया साल 2018 में ही मैंने जारखन के पहले एम्स की आधार्थिला रखी थी और 2022 में इसका लोकारपन भी आपके ये सेवक मोदी ने किया आज जारखन देश के उन राज्यों में है जहां रेलिवे का शत्प्रतिशत बिजली करन हो चुका है जारखन को अब तक तीन आधुनिक made in India बंदे भारत ट्रेने मिल चुकी है कुछ दिन पहले ही अमरित भारत स्टेशन योजना के तहत जारखन के 27 रेलिवे स्टेशनों के आधुनिक करन पर काम शुरू हुआ है एक साथ 27 रेलिवे स्टेशन पिछले सोधाल में ये काम नहीं हुआ होगा 25 फरवरी को ही जारखन में अस्पतानों से जुड़ी अनेक परियोजनाओं का सिलान्याज भी किया गया है साथियों जारखन में तेज विकास के लिए ये जरूरी है कि हां कानून व्यवस्ता अच्छी हो शाथन प्रशाथन इमांदार हो लेकिन जब से यहां जेमेम और कॉंग्रेस की परिवारबादी ब्रस्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी है तब से सीतियां बहुत बिगड़ी है जेमेम का मतलब हो गया है जम करके खाओ जारखंड में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है तुष्टी करण के चलते गुशपैट बढ़ती जा रही है और यहां जेमेम कॉंग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है अपनी तिजोरियां भरने का इन लोगों ने जारखंड की जनता को लूट कर आपको लूट कर आपके पसीने की कमाई को लूट कर अपने लिए बे नामी संपत्यों के पहाड बना लिए है आपने देखी है ना यहां किस तरह नोटों की गड़ियां निकल रही है मैंनो तो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे ही नहीं है पहली बार टीवी पे देखा क्या जारखंड कमाल कर रहा है कोईले के धेर तो देखे से नोटों के धेर देख रहे है और अभी बाबुलाली तो बड़िया वड़नान किया है इसका भाईयो बहनों ये आपका पैसा है ये जारखन के गरीब आदिवास्यों का पैसा है ये आपका पैसा है आपके बच्चों के भविष्च के लिए पैसा था इसे लूट लिया गया है क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे क्या ऐसी बेइमानी जारखन में चलने दोगे क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है ऐसे ब्रस्टाचारियों के खिलाब कार्यवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए के नहीं जानी चाहिए जो जन्ता का लूटा है वो लोटाना पड़ेगा ये मोदी की गारंटी है साथियों जब मोदी ऐसे ब्रस्टाचारियों पर एक्शन लेता है तब ये लोग तरह तरह के बाहने बताते हैं ये लोग जांच से भाग रहे हैं क्योंकि लोग अपने कारणा में जानते हैं जेमेम और कॉंग्रेस ने आदिवासियों को सिर्फ और सिरफ वोट बैंक ही समझा है जारखन में इतने जनजातिय परिवार है इतने प्रतिभाशाली नवजबान है ये लोग उनको कभी आगे नहीं बढ़ाएंगे ये इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि परिवारवादी अपने ही परिवार की सोचते हैं जबकि मोदी जो भी कर रहा है वो आपके भविश्य के लिए कर रहा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए कर रहा है आप मुझे बताईए ये जेमेम को चलाने वाले जो लोग है एक ही परिवार के हैक नहीं है वो अपने बच्चों का भला करेंगे कि आपके बच्चों का भला करेंगे उनको अपने बच्चों की चिंता है कि आपके बच्चों की चिंता है ये मोदी है, आप ही मेरे परिवार्जन है, आपके बच्चों का भविश ये मारी कारण की है साथियों, धनबाद और आसपास का एक खेत्र, उद्यम्यों और समिकों का खेत्र है लेकिन मोदी आपके लिए जो भी योजना बनाता है, ये इंडी गड़बंदन वाले उसका विरोध करते हैं क्या फिर उसमें अढंगे डालते हैं, कौरोना काल में हमने मुप्त राशन की योजना शुरू की लेकिन इंडी गड़बंदन के लोग इसका भी विरोध कर रहे हैं इंडी गड़बंदन वाले चाहते हैं, कि मुप्त राशन देने वाली योजना बन्द कर दी जाए आप मुझे बताईए भाई, गरीब के घर का चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए गरीब का बच्चा पेट भननने के बादी सोना चाहिए के नहीं सोना चाहिए क्या गरीब की सेवा मोदी को करनी चाहिए के नहीं करनी चाहिए ये इंडी गट बंदन वाले कितना ही दबाव बना ले लेकिन ये मोदी न जुकने वाला है न खटने वाला है ये मुपतनाज वाली जो गरीबों की योजना है न वो मोदी चालू रखेगा आगे भी चालू रखेगा ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे साथियों यहाँ जारखन के अनेक भाई बहन दूसरे राज्यों में काम के लिए जाते हैं मेरे यहाँ गुजरात में तो मेरा बहुत लोगों से मिलना होता था मैं कभी सीमा पर जाता हूँ तो वहाँ पर भी काम करने वालों में मुझे मेरे जारखन के भाई बहन मिल जाते हैं ऐसे साथियों को उनको भी जहाँ हो वहाँ मुप्त राशन मिलता रहे हमने इसका भी इंतजाम किया हमने एक देश एक राशनकाड योजना बनाई अम मेरे मज्जूर साथियों को किसी नई जगह पर जाने पर नया राशनकाड नहीं बनाना पड़ता साथियों भारत को विक्सित बनाने में नारी शक्ती की महतपण भूमिका होने वाली है सुन्ये कर दो लाशनकाड किसी साथियों बäsनाफ भारत किक्क राना राशनकाड साथियों के द Gःई foi मेरे ओग में गएह के विक्के है औरी कमboatworkers राव़ता है साथियों होने भूमिकपाण था राशनकाडापायल उन्हां के भारत की दोस्कानकाड़ता है झाल झाल